सो friends, आज के video में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप अपने mobile के सारे virus को केवल एक क्लिक में delete kar sakte hain और आपको बिल्कुल रियल तरीके से बताऊंगा और आपको delete करके भी दिखाऊंगा। तो चलिए friends, video को स्टार्ट कर लेते हैं। इसके लिए friends आपको अपने mobile के सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद friends आपको यहाँ पे मिलेगा एक ऐप्स एंड नोटिफिकेशन का ऑप्शन। तो देख सकते हैं आप में ऐप करके आएगा। अगर आपको ऐप्स का ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो आप यहाँ पे सेटिंग में जा कर के ऐप्स लिख के सर्च भी कर सकते हैं। तो फिलहाल मेरे में तो ऐप्स एंड नोटिफिकेशन का ऑप्शन शो हो रहा है, तो मैं इसे यहाँ से क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद friends यहाँ पे देखिए सी ऑल 45 ऐप्स, जितने भी ऐप्स हैं इंस्टॉल्ड और जो पहले से mobile के साथ आया वो सारे ऐप यहाँ पे शो करता है। तो सी ऑल ऐप्स वाले ऑप्शन पे मैं यहाँ से क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद friends आपके mobile में जितने भी ऐप होंगे वो सारे ऐप यहाँ पे शो हो जाएगा। इस तरह से friends सबसे पहले मैं आपको mobile के यहाँ से क्रोम ब्राउज़र का ऑप्शन दिख रहा है, आपको इस क्रोम ब्राउज़र को ओपन करके दिखाता हूँ। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद friends यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिख रहा है स्टोरेज एंड कैचे का, तो आपको स्टोरेज एंड कैचे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबसे virus ज़्यादा है, सबसे ज़्यादा virus friends इसी ऐप में होता है। तो देखिए क्रोम ब्राउज़र है और यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है जो टोटल है छः सौ अस्सी एम बी है, लेकिन यहाँ कैचे देख सकते हैं पाँच सौ चौदह एम बी है। friends देख सकते हैं केवल एक ऐप में चौ पाँच सौ चौदह एम बी virus भरा हुआ है। और ये मैं कोई फेक नहीं बता रहा हूँ, बिल्कुल आपको लाइव करके दिखा रहा हूँ। अगर आप थोड़ा भी जानते होंगे तो आपको भी ये बिल्कुल विश्वास होता होगा कि ये सही है। तो friends आप यहाँ से क्लियर कैचे पे जैसे ही क्लिक करेंगे ये एक बार में ये पाँच सौ चौदह एम बी क्लिक हो जाएगा। तो देखिए मैं यहाँ से क्लियर कैच पे क्लिक कर दिया और ये पाँच सौ चौदह एम बी मेरे mobile से खाली हो चुका है। तो friends बिल्कुल ये रियल है। तो चलिए मैं अब आपको और दूसरा ऐप बताता हूँ जिसमें सबसे ज़्यादा virus होता है। तो इसके लिए मैं यहाँ से बैक कर लेता हूँ और अब मैं आपको दूसरे तरीके से बताता हूँ कि आपको बिना सेटिंग में आए कैसे virus को delete करना है। इसके लिए friends आपको अपने यहाँ कोई भी ऐप्स को यहाँ से friends, जैसे ये यूट्यूब है तो हमको यूट्यूब को यहाँ से टच करके रखना है। टच करके रखने के बाद यहाँ से आई बटन का ऑप्शन है या आप में ऐप इन्फो का ऑप्शन करके आएगा, तो आपको ऐप इन्फो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो मेरे में यहाँ आई बटन का ऑप्शन है तो मैं आई बटन पे क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद देखिए friends यहाँ पे लिखा गया है ऐप इन्फो, तो आपको यहाँ से फिर से यहाँ पे एक स्टोरेज एंड कैचे का ऑप्शन आएगा। friends आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए friends इसमें जो कैचे है तीन सौ तिरपन एम बी है। तो देख सकते हैं उसमें पाँच सौ चौदह था और इसमें तीन सौ तिरपन है, मतलब पाँच सौ और साढ़े तीन सौ साढ़े आठ सौ एम बी friends सिर्फ दो ऐप में जो है virus हम delete कर चुके हैं। तो देखिए एक क्लिक करेंगे और यहाँ से मेरा ये तीन सौ तिरपन एम बी friends मेरा virus यहाँ से delete हो जाएगा। तो देखिए जो कैचे है ये ज़ीरो बाइट हो चुका है।
इस तरह से friends आपके mobile का कोई भी सेटिंग कोई भी डिलीट नहीं होगा, ना ही कोई फ़ोटो वीडियो कुछ भी डिलीट नहीं होगा, ओनली फॉर virus ही डिलीट होगा। इस तरह से तीसरा एक और ऐप है जिसमें सबसे ज़्यादा virus होता है friends, चलिए हम उसको भी आपको दिखा देते हैं। इसके लिए हम यहाँ से बैक करते हैं और यहाँ से जो ये गूगल एक्सटेंशन है, गूगल एक्सटेंशन वाले ऑप्शन पर ऐसे ही क्लिक करके रखना है, आई बटन पे जाना है और यहाँ से स्टोरेज एंड कैशेज वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। और देखिए friends इसमें जो है अड़तालीस एम बी virus है, तो मैं इसको भी यहाँ से एक क्लिक में डिलीट कर देता हूँ। इस तरह से friends आप अपने mobile के हर वो ऐप को जा कर के एक एक करके डिलीट कर सकते हो। यहाँ फ़ोटो वाला ऑप्शन है, इस पर भी friends जो भी हम फ़ोटो डिलीट करते हैं तो वो एक virus की तरह बन जाता है। तो स्टोरेज एंड कैचेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करके देखिए इसमें बीस एम बी है। इस तरह से friends दो चार दस एम बी करके हर ऐप में virus होता है और आप उसे एक क्लिक में डिलीट कर सकते हैं। और ये बिल्कुल रियल है, कोई फेक नहीं है। और हाँ friends, अगर आपके mobile में व्हाट्सअप है, व्हाट्सअप तो आप चलाते हैं तो व्हाट्सअप में भी virus होता है। तो चलिए देखते हैं कि मेरे व्हाट्सअप में कोई virus है या नहीं। तो यहाँ से फिर स्टोरेज पे जाना है और इसमें virus नहीं है, two point six M B है। तो इस तरह से friends आप अपने mobile के सारे ऐप में जा जा के चेक कर सकते हैं कि कौन से ऐप में कितना virus है और उसे आप एक एक करके डिलीट कर सकते हैं friends. और आप हमेशा ये चीज़ को करते रहेंगे तो आपका mobile बिल्कुल क्लियरली रहेगा, हीट भी नहीं होगा और चार्ज भी रहेगा आपके mobile में।